बहुत बाउंसी ज्यादा बाउंसी फील हो रही है बहुत बाउंसी फील हो रही है बने भी स्पीड ही कि 45-45 असा लग रहा था कि आसे यो टपक आ रही है आई साब अगर यह वीडियो देखे बगार आपने थार रॉक्स बुक करा दी है ले ली ना तो बाद में बोगत ही ज् सेवेन डबल ओ छोड़ कर्या थार रॉक्स च्याश परी सफारी में हैं रखेंगे अपना पाड़ diff दोस्तों आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आया महिंदरा की ब्रांड न्यू का ड्राइव रविव्यो वह भाई साब उसका पूरा निम्बू नी चोड़ दिया गाड़ी का पूरी असलिया पूरी उकात गाड़ी तो आपको इस वीडियो में सुनने को मिलेगी थार रॉक्स में रॉक कुछ कर भी रहा है या सरफ रॉक ही है पत्थर ही है तो वीडियो को लास्ट तक देख ले न उससे पहले अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो निचे बटन दबा दो चैनल पर नए उतो सब्सक्राइब कर ले न और अगर कोई नए गाड़ी ले रहे हो प्री डिलिवरी इंस्पेक्शन यानी पीडी करवाना चाहते हो तो उसके लिए भी आप हमें कोन्तफ कर सक तो यह नीचे मारा नंबर आ रहा है अब हमें बुला के भी प्री डिलिवरी इंस्पेक्शन करवा सकते हो क्योंकि नहीं गाड़ी लेने के बाद अगर कोई बाद में समस्या आ जाती है ना तो बाद में काने खाने पड़ते हैं सर्विस सेंटर के धक्के उससे पहले आप मेक से हमारा नंबर अब वीडियो में चलते हैं आगे बहुत बड़ा से जूले जूले बहुत ज्यादा जूले हैं सीधी सीधी तो बहुत बढ़िया चल रही है इसको प्यार प्यार से ही जैसे यहां पर ना कि इसको ले बहुत आ रहे हैं कि अब देख तो लेने जिया क्या रही है सस्पेंशन बड़े सॉप्ट है अब रोड़ें के साफ से ट्यून हो रहे है पूरी की पूरी गाड़ी अब देखता है बैलेंस इसका कैसे बना रहे है अब बाउंसी ज्यादा बाउंसी गाड़ी है बहुत बाउंसी फील हो रही है साथ में बैठके बदा लग रहा है मतलब भी स्पीड ही कि चालीस पें तालीस ही ऐसा लग रहा था कि ऐसा यूँट टप्पे खा रही है अब शीट में लगाए यह वो इसका संसर करें अब चरिंग बहुत मकमल की तरह मलाई की तरह चलता अब बहुत सॉफ्ट है यह देख उंग्लियों जासा है वो स्कॉर्पियों जासा है चोटा डैश बोर्ड बाकि फील तो वही है तीन दरवादे वाले से ज्यादा प्रीमि यह देखना यह देखना यह को प्लेस्मेंट कासी है इस यह कितनी दूर लग रहा है बाकि भाई बोकाल तूरा गाड़ी है पहले से तो राइड कॉलिटी बहुत बेटर हो गई है यह मुझे यह पता कैसी फीलिंग दे रही है जैसे स्कॉर्पियान चला रहा होता हूँ वह अधर उस चाहिए बड़ी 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 इसकी वह भी अपने आप पर जोला है वह भी ऐसा ही फील होती है चलाने पर यहां पर थोड़ा सा प्रेस हम लग रहा है यहां पर वह तो शाहत अगर आप पीछे ही तोड़ी करके बैठो टेल्ट टलिसकोपिक और हम प्राइस ने लगए तो इसे कॉस्यां सब्सकूर्ट कुम क्या लगा रा ही और पीछ वह होग तो भीता पूरी नी आहरे है अलब और रहे हां यह थोड़ा एसा फ्यलोगत थे को फिल होता है मतला confidence नहीं प्रवाइड करती है अगर आपने थोड़ी सी भी हाई स्पीड पर चलानी है लेकिन यह है कि अगर प्यार प्यार से चला रहे हो न इसको इश्क महबत से यह सही है जैसे चला रहा हूं बंदा इसमे 24-24 संच के लाइस लगवालेंगे लोग तम क्यासे चलेगी तम क्यासे चलेगी तो टायर हैं जो कंपनी किलोमेटर टेस्ट कर रहेंगे बाद डाले में है जो प्रफाइल कंपनी सेट करके दे रही है कि अब एक बात तो है यह फैमिली कार नहीं इसको मान सकते अब बंदा फैमिली के साथ जा रहा हो तो इसको लही खाता रहे है अब यह बस है कि अभी वही लॉटल फाड़ों वाली गाड़ी है अब फोड़ा फोकाल इसका बढ़ गया है रोड पर प्रेसंस तो आई रही है कि इसकी है कि अब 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 तक तो देख जो स्टॉक गाड़ी है ना उसके अंदर राइड कॉलिटी ऐसी भी नहीं है मतलब स्कॉर्पियान जैसी फीलिंग आ रही है इसके अंदर जो है लेकिन यह नहीं बोल सकते कि आप बिल्कुली औरेंटेट गाड़ी ना वह तो पॉसिबली नहीं है लेकिन हां पहले की थार से बहुत इंप्रूब्ली में तो बहुत ही ज़्यादा बाउंसी थी मतलब रोड ऐसे दिख रही है जैसे कि आप पूरा राज कर रहे होते और रोड पर है यह देख है मतलब बोनट रवा का तीखाद नादर आ रहा तो था रोड कर रही है था रोड नौक तो अच्छावी में बैठें लग रहा है कि आप मुचि-फुचि गाड़ी में बैठें वह फीलंग आ रही है कि दूर लगा रहा है है अ आपो भी फील हो रही हो दो ना है कुछ दूर हूँ कि फिटन फिनिश भी बहुत लाजवाब और ब्लाइंड स्पाट भी बहुत ज्यादा बननी रहे हैं गाड़ी के अंदर ट्रू ट्राफिक कंडिशन्स जो हाँ पावर की कुई कम ही नहीं है गाड़े में यह देख्वा पकली 87 गाड़ी में लेकिन सीधी सीधी बिलकुल ओके चल रही है गाड़ी यह देख्यासा आपने स्टेरिंग हुपाया तो पूरी बॉड़ी भूंती भी आपको मसूस हो रही है कि यह जब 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 जूम पूरा कॉंफिटेंस स्टेरिंग नहीं हिला हो गया यानि कि इसको चलाने के लिए कि आपको ऐसी आता डलनी पड़ेगी कि स्टेरिंग बहुत ज्यादा आसे आसे करके निचला ना इसको और लोग पुरानी थार को निवक्षते यह देख ना यह देख असे प्लग जब लगए है पीछे पीछे था है सबॉट अब पीछे फिर भी बिटर है थाइस पोट्यार इस पेट ले कि लिए अ कह knob मद आप देख लिए बोग्धी ला जवाब अब रिकिंगे एक्सिलेंट ब्रेकिंग अब्स बढ़िया यार कंपडेबल लग प्राइब से लेकिन थोड़ी सी एक जैसे इनकलाइन में इस वजय से ना अगर आप बंदा बैठेगा बैठेगा ठीए त्यासरा बंदा भी आजागा इसमें फ्लाइब तीन बंदे रहां से बैठ सकते हैं इसके नहीं तो बीच में आ गया यह देख राम से बंदा बैठ सकता कोई हमपनी है कुछ नहीं है फ्लाइब फ्लाइब पूरा जो है यह देख बिल्कुल फ्लाइब तो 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 दोस्तों अब आपने देखा थारॉक्स का ड्राइब रिव्यू तो सबसे पहले शुरू करता है गाड़ी के फर्स्ट इंप्रेशन से बहुत देखने में तो की जैसे नकल होती है ओवरॉल गाड़ी देखने में प्रेजेंटेबल लग रही है ठीडोर थार से बहुत बैटर नजार आ रही है लुक्स के मामले में तेरे के इंप्रेशन है जितनी इस प्राइज में सेवन डबलों के टॉप मोडल आते हैं यह स्कॉर्प्यों के सेवन सब्सक्राइब करेंगे तो दोस्तों शुरू करते हैं गाड़ी के पॉजिटिव से जो प्रेजन्स है गाड़ी की इसी चक्र में गाड़ी बिकने वाली है क्योंकि रूबिकॉन की बिल्कुल ट्रू नकल मारी हुई है थोड़े बाद चेंजिस बार से करके वह लेकिन वह सब्सक्राइब की गाड़ी है लेकिन हाँ एक आँखों का धोखा जरूर लगता कि हाँ रूबी कौन है यह तो इसका पहला पॉजिटिव दूसरा पॉजिटिव साइज साइज के अंदर यह काफी बड़ी दिख रही है और पांच लोग की गाड़ी में बैठ पार रहे हैं अगला दोस्तों इसका पॉजिटिव जो इसका पैट्रोल इंजिन है यह पेट्रोल का ड्राइब रिभी हुए पेट्रोल आटोमाटिक का है तो जो पैट्रोल का इंजि टू लिटर का जो इंजिन है विट टॉर कनवर्टर बहुत अच्छा परफॉर्म करता गाड़ी में पावर की आपको कहीं से भी कमीनी महसूस होने वाली तो यह तो था इसका इंजिन का पॉजटिव अच्छा था तीसरा पॉजटिव पहले की मुकाबले अंदर से गाड़ी पुरानी थार के मुकाबले वह बहुत ही ओल्ड स्कूल सी लगती थी बनाई हुई थी बनाई हुई थी अब यह बहुत प्रीमियम बना दिया पैनारोमिक संरूफ डाल दिया गाड़ी के अंदर सेवन डबलोगला स्टेरिंग थ्री एक्सों का इंस्टुमेंट क्लस्टर औ अगले इसके पॉजिटिव की तरफ चलें दोस्तों तो इस बार महिंदरा ने जो विंडो कंट्रोल है वो मास्टर कंट्रोल यह पूरा राइट ड्राइवर साइट दे दिया हुआ जहां पर होना चाहिए पहले मैं बीच में कंगला साब दो बटन नीचे दे रखें यहां दे रखें बीच में कंट्रोल दे रखें तो वह चीज अच्छी नहीं लगती यह प्रैक्टिकल हो गई और फीचर रिच हो गई है गाड़ी जिवा तो यह तो है इसके बहुत अच्छे वाले पॉजिटिव अगला पॉजिटिव की ऐस कंपेर टू ओल्ड थार इसकी ड्रा जबादाई बाउंसी थी यह भी इसके बारे में बताएंगे नेगटिव में टपए तो खाती है यह जैसा कि वह प्रानी वाली थार से कम अंदों में काना राजा अगला इसका पॉजिटिव भाई आफ्टर मार्केट वालों के लिए कुछ काम चोड़ा ही नहीं कंपनी ने जो चीज आप टॉप मॉडल के अंदर होनी चाहिए वो सब दे रहे हैं है वगारा सब जो है इसके हर एक चीज जो है अपनाम लोग फीचर का वो इसमें मौजूद है पेट भर के एवन आटो डिमिंग मिरर भी मिल रहा है उपर के अंदर इसके सबी मिल रहा है लग बग ज लेकिन महिंद्रा ने जो टार्गेट किया उसके अंदर ये काम्याब हुआ अगला दोस्तों गाड़ी का पॉजिटिफ की गाड़ी की विजिबिल्टी बहुत ही शांदार थी जो की महिंद्रा की यूएस पी है इनकी कोई भी गाड़ी हो स्कोर्पी ओनो सेवन डबलो लेक इस टूएज नेजर आ रहा है आपको पूरा दिखता है बेलकुल विजिबिल्टी बहुत बढ़ी है अगला दोस्तों इसका पॉजिटिफ गाड़ी की ब्रेकिंग बहुत लाजवाब है आप जरह एक बर ये ब्रेक वाला सीन देख लो दूबारा को अगला दोस्तों इसका पॉजिटिफ की अंदर हर चीज आपकी रीच में है जो भी आपको बटन डेडिकेटेट बटन दे रहे हैं स्क्रीन हर चीज आपकी रीच में गड़ी और कॉलिटी एंफिटन फिनिश काफी जादा बढ़ी बेटर है महिंदरा के अपने स्टेंडर क मुताबिक दोस्तों यह थे कुछ महिंदरा थार रॉक्स के पॉजिटेव अब चलते हैं इसके नेगेटिव की तरह तो भाईया सबसे बड़ा नेगेटिव गाड़ी की ड्राइव क्वालिटी आप अगर यह सोच के ले रहे हो कि भाईया मैं तो एक फैमली कार ले रहे हो म बाकि गाड़ीों में तो जूले यह थोड़ी ही स्पीड पर इसमें जूले आपको उपर यह तने यह तनी बाउन्ची तरफ के लिए इसकी और लेकर द्राइव कालिटी सिर्फ नो बकवास बिल्कुल बकवास ड्राइव क्युक्तों में पूछ तो कि एक अगर ड्राइवि परसन गाड़ी को चलाना चाहेगा तो उसको पसंद यह कभी भी नहीं आएगे इससे फार बेटर महिंदरा की 7W चलती है इतनी उपर है वह बहुत सुपीरियर है सेम इंगे साथ डीजल और पेट्रोल के अंदर वह ज्यादा बेटर चलती है यह लेडर और प्रेम है जो भी है आपको कोई नहीं बताएगा यह सब चीज चला कर देख लेना क्योंकि बंदा यह वही लेगा जू सेग्मेंट की गाड़ी प्लान कर रहा है सेवन डबलो हेक्टर बहुत से लोग ऐसे होएंगे दोस्तों जो इन गाड़ियों को 7W सफारी वगरा को छोड़ के थार रॉक्स की तरफ जाएंगे तो बात कर रहें कि कोई मैच ही नहीं है जाड़ी चलाने में कोई मैच नहीं है हाँ बोकाल चाहिए नकली आपको वह प्रेजन्स चाहिए कि भाई रूबी कॉन ले तो बिल्कुल आप ले सकते होगा लेकिन अटेंशन भी कुछी दिनों की रहेगी सब्सक्राइब तो जो बीच में बंदा बैठेगा तीसरा बंदा बैठेगा उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी तांगे रखने में पूरी जमीन जाए फ्लाट है लेकिन आई सब थाई सपोर्ट गाड़ी का इतना ज्यादा कम है आगे भी नहीं आगे तो है नहीं खताम है आगे की बात करो चाहिए पीछे की बात करें पुरानी स्कॉर्पियों नहीं इतनी सपोर्ट होती थी सेम हाल इस गाड़ी का और अगला इसका दोस्तों नेगटिव लेफ्ट नहीं आपकी अटकती है और आटमेटिक वेरियंट है यह आप फोड़ा के देख लेना यह आपक मैं दिल्ली से मुंबई चले जाओ तो चले तो जाओगे लेकिन जो कमफर्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे हो वह इसमें नहीं मिलने वाला तो दोस्तों नेगटिव की तो और भी है भरमार लेकिन अब आता है हम कंक्लूजन के उपर दक्ष इससे पहले दोस्तों कंक्लूजन शुरू करें अगर अपनी किसी गाड़ी में सीट कवर लगवाना चाहते हो नहीं गाड़ी ली है पुरानी गाड़ी है नहीं है पुरानी है जोन सी भी गाड़ी अगर सीट कवर लगाना चाहते हो तो भाई साब इस नंबर पर कंटक्ट करना और बेस सीट कवर हमने खुद हम जी थार रॉक्स तो भाई कंक्लूजन यह है कि ओवरॉल गाड़ी प्रेजन्स वाइज लुक्स वाइज बहुत सुन्दर लग रही है अती सुन्दर इसमें कोई डाउट नहीं है जो बंदा अटेंशन ग्राप करना चाहता है लोगों की वह जुरूर इस गाड़ी की तरफ जा सकता है अब प्राइमरी गाड़ी ले लोगे तो प्राइमरी भी ले सकते हैं गाड़ी का सपना पूरा करना है गाड़ी लेनी है 20-25 लाग के बजट में सुन्दर चाहिए भगाल चाहिए तो यह गाड़ी ली जा सकती है अगर इतनी कोई खासी रानिंग है नहीं हर समार देना फिर आसे करके सफारी तो बहुत दूर की बात है सब्सक्राइब लोगी मैस नहीं करती इसके राइट कॉलिटी समझ के गाड़ी मतले ना क्योंकि यह इस तरह की गाड़िया ना बहुत ज्यादा ना है स्पीड पर जा सकती है जाएगी जरूर लेकिन भागती है सब्सक्राइब लेकिन अगर आप दिमाग की सुनो तो भाई इस गाड़ी में कुछ भी नहीं है लेने वाला सिर्फ और सिर्फ एक प्रेजन्स मिलेगी आपको और वह भी यार बात पता क्या सब को पता कि यह थार रूबी कॉन बना लोगे जितना मर्जी रूबी कॉन नहीं नजर आएगी उसकी एक अलगी प्रेजन्स नजर आती है वह गाड़ी है भाई प्रॉपर मतलब पता चलता कि एक चीज़ बस उसकी कॉपी है अगर आप थर्ड कॉपी उसकी सेकंड कॉपी जादा बढ़िया चलते हैं वह सिर्फ जिनको भॉकाल बनाना जिनको प्रेजन्स चाहिए यह गाड़ी उनके लिए वह बिल्कुल ले सकते हैं गाड़ी निश्चिंत हो के ना उनको ड्राइव क्वालिटी से मतलब है ना उनको डैनेमिक से मतलब है लोगों वैसे भी इस ग अब कि मैं कि मैं थार लूँ स्कॉर्पयों क्रेटा लूँ सेल्टा लूँ चोटी गाड़ी नूँ बड़ी इस डान लूँ मुझे नहीं समझा रहा तो यह दोस्तों मारा नीचे वाट्सअप नंबर बना रहा वाट्सट पर मेसेच जरूर करना अगर हाल प्सक्राइब कि जाती है और सर्विस सेंटर जाती है गाड़ी क्रेन पर चड़के तब पता चलता है कि इन चीजों की क्या इंपोटन्स है और अभी जैसे धडले से नहीं गाड़ियां आरी है टाटा की करव आई है थार रॉक्स आई है डिलिवरियां शुरू आए पहले के लॉट में तो वै बहुत पसंद आई योगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक चानल को सब्स्राइब अपना आपको क्या फीडबाक है थार के बारे में कमेंट जुरूर करना कमेंट की वेट रहेगी मैं जानना चाते हैं लोग की बाई लोगों की क्या राय है इस गाड़ी के बारे में और